आम तर पर लोग अपने दैनिक जीवन में घी का इस्तेमाल करते हैं रोटी हो या फिर मिठाई इनमें घी का इस्तेमाल करने से खाने का स्वाथ बढ़ जाता है घी गाय और भैंस के दूर से तयार किया जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन दोनों घी में कौन सा घी अगर आप मार्केट में घाय का घी खरीदेंगे तो किस रंग का खरीदेंगे दोनों में से अधिक पॉस्ट घी कौन सा है हम में से कई लोग गाय और भैस के घी के इस तरह के अंतर को समझने में गलती कर देते हैं ऐसे में हम घी का पूरा और अधिक लाब नहीं उठा पाते ह है वही अगर आप वजन कम करना चाहते हैं तो गाय का घी आपके लिए अधिक फायदे मन होता है गाय के घी में विटमिन ए परियाप्त मात्रा में होता है ऐसे में गाय का घी देखने में पीले रंका होता है वही भैस के घी का रंक सफेद होता है तो चले जानते हमारे शेर भी को बढ़ाने के लिए ज्यादा फायदे मंद माना जाता है संक्रमन से बचाव करने में गाय का घी काम आता है गाय के घी में इंटी बैक्टेरियर इंटी फंगल और ईंटी उक्षिलिएंड गुंड पाय जाते हैं जो संक्रमन और मस्याओं को दूर करने में प्रभावी हो सकते हैं ऐसे में गाय का घी आपके लिए अधिक फायदे मंद हो सकता है गाय और भैस के घी के तुल्ला की जाए तिया दोनों ही घी हमारे स्वास के लिए फायदे मंद हो सकते हैं हाला कि दोनों का सेवन सिमित मातरा में ही करना चाहिए अधिक मातरा में घी का स करने से कॉलेश टोल की समस्याय बढ़ सकती है जिससे दिल से जुड़ी समस्याय होने का खत्रा अधिक रहता है अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें